किसके ख्यालों में खोई हो?
क्या मतलब?
मतलब तुम अच्छी तरह से जानती हो Shreya. मेरे ख्याल तो हो नहीं सकते क्योंकि मैं तो यहां तुम्हारे सामने खड़ा हूं।
फाल्गुन, मेरे पापा को लंग कैंसर है और ये खबर अभी तक मेरे लिए बहुत ताज़ी है। और ऐसे मौके पर भी तुम्हारे दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल आ रहा है, मेरे और Ritish के संबंध को लेकर।
एक्सक्यूज मी, मैंने उसका नाम नहीं लिया।
नाम नहीं लिया तो क्या हुआ, तुम्हारे दिमाग में वही सवाल है, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ।
हाँ, हो सकता है। Shreya, तुम्हारे पापा की बीमारी का दुख मुझे तब होता जब मेरा तुम्हारे साथ कोई संबंध होता। इसीलिए मैं तुम्हारे पापा की तबीयत पूछने से पहले हमारे रिश्ते का हाल पूछ रहा हूं।
Don't believe this. मेरे और Ritish की इतनी साफ सुथरी दोस्ती का तुम ये मतलब निकाल रहे हो कि मेरा और तुम्हारा कोई संबंध नहीं रहा।
Shreya, मेरे कहने का मतलब यह है कि एक साफ सुथरी दिखने वाली फ्रेंडशिप भी पलक झपकते ही मैली हो जाती है।
Now I got it Phalgun, तुम्हें मुझ पर जरा भी भरोसा नहीं है। तुम अपने प्यार की बुनियाद को इतना इतना कमजोर समझते हो।
मेरे मना करने पर भी तुमने Ritish से मिलना नहीं छोड़ा। Shreya, एक बार अपने प्यार की बुनियाद को तलाशो।
मैंने अपने प्यार से हजार बार सवाल किए हैं फाल्गुन, और हर बार मुझे एक ही जवाब मिला है। मैं तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहती हूँ फाल्गुन, लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहती हूँ कि तुम्हारे शक के पीछे वजह क्या है। क्यों फाल्गुन, वाई? क्यों तुम अपने रिश्ते को मेरे हाथों और पैरों की भेड़िया बनाना चाहते हो? क्यों?
मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हें आजादी क्यों चाहिए। मैं नहीं मांग रहा कोई आजादी।
मैं आजादी नहीं चाहती फाल्गुन, तुम्हारा विश्वास चाहती हूं मैं। तुम्हारे अलावा मैं किसी और को नहीं देखूं, ये मेरा फैसला होना चाहिए, तुम्हारी शर्त नहीं।
यह बात अगर तुम्हारे फैसले से हो जाती ना तो मैं शर्त कभी नहीं रखता।
तुम्हारे दिमाग में अगर ये शर्त हमेशा से नहीं होती ना फाल्गुन, तो मेरा फैसला तुम कब का देख लेते। फाल्गुन, शक की कोई दवा नहीं होती। आज मेरे और Ritish को लेके तुम शक कर रहे हो, कल किसी और को लेके शक करोगे, और फिर सारी जिंदगी हम शक के अंधेरे में एक दूसरे से टकराते रहेंगे और घायल होते रहेंगे, बस। इसलिए बेहतर ये होगा कि आज के बाद हम अलग अलग हो जाएं। It's time to say goodbye Phalgun.
Shreya,
Goodbye Phalgun.
Shreya मेरी बात।
पूछोगी नहीं कि इतनी देर तक कहाँ था मैं?
कहाँ थे?
अब बताने से क्या फायदा जब तुम्हें बात करने में दिलचस्पी नहीं है तो।
तुम कहीं इंपॉर्टेंट काम में होगे ना, इसलिए लेट हुआ।
नहीं, काम में नहीं था, जानबूझकर लेट आया हूं ताकि तुम मुझसे पूछ सको कि मैं कहां था।
तुम किसी ऐसी जगह पर थे जिसके बारे में मुझे जानना चाहिए Ritish?
देखो विनीता, सरोकार जगह से नहीं है, सरोकार तुम्हारी दिलचस्पी से है।
और मुझे सरोकार तुम्हारी दिलचस्पी से है।
क्या कर रही थी?
ब्रीदिंग एक्सरसाइज, वो ट्रेनर आई थी ना, वो सिखा के गई है,
लेकिन तुम तो प्रेग्नेंट हो ना?
इसलिए तो कर रही हूँ। आप नहीं समझेगी।
मैंने तो ये समझा था कि ये सारी एक्सरसाइज आखिरी महीने में की जाती है, तुम्हारा तो दूसरा महीना चालू है ना।
आपको कैसे मालूम? आप तो
Shikha, चांद पर पानी नहीं है ये मुझे पता है, इसलिए चांद पर जाने की जरूरत नहीं है। मैंने मम्मी की प्रेगनेंसी देखी है जब मैं ग्यारह साल की थी।
अरे वाह, औरतों के बारे में दिलचस्पी है ये जानकर मुझे तो बड़ी खुशी हुई। मुझे लगा आपको बिजनेस के अलावा कुछ पसंद ही नहीं है।
<laughs> तुमने मुझे गलत समझा Shikha. मेरे भी जिंदगी में कई दिशाएं थी, लेकिन एक के बाद एक सारी दिशाएं बंद हो गई और सिर्फ बिजनेस की दिशाएं खुली रही। वैसे तो मुझे तुम्हारा सूजी का हलवा भी बहुत पसंद है। सुबह जब नहा के निकली तभी उसकी खुशबू आई थी।
सच?
सच।
आजकल ज्यादा मीठा खाने लगी हूँ ना।
अच्छी बात है Shikha. मैंने तो ये सुना है कि पहले तीन महीने जब औरतों को मीठा खाने की इच्छा होती है तो उनको लड़का पैदा होता है।
सच? आपके मुंह में घी शक्कर। वैसे रीमा होने के बाद मैं तो बहुत डिसअपॉइंट हो गई थी, और हमारे family में तो लड़कों की ज़्यादा कीमत है।
बेकार की बात मत करो Shikha, मुझे देखो, क्या मैं कोई लड़के से कम हूँ?
लेकिन ये बात पापा जी कहाँ समझते हैं। इतना आसान नहीं है Mitali दीदी, अगर अच्छे वक्त का लुत्फ उठाने में फ़ायदा भूल जाए ना तो बाद में बहुत पछताना पड़ता है।
और जब फ़ायदा उठाने की कोशिश में जब आदमी फंसकर लुत्फ उठाना भूल जाता है तभी भी वो पछताता है। मैं ये बात एक्सपीरियंस से कर रही हूँ Shikha. जब ज़िंदगी जीने का सामान हाथ में रह जाता है और ज़िंदगी सरक जाती है।
लेकिन पापा जी ये सब बातें कहाँ मानते हैं?
मानेंगे, लेकिन तुम इस बात की चिंता मत करो। तुम इस वक्त सिर्फ खुश रहो और मज़ा करो। सूजी का हलवा बनाओ, खाओ और मुझे भी खिलाओ।
ये तुम्हारा अच्छा वक्त आया है। प्रशांत को पहली बार बिजनेस में एक जगह बनाने का मौका मिला है और तुम्हारी family भी बढ़ने वाली है, और इसी चीज़ का तुम लुत्फ उठाओ।
मम्मी जी, मुझे आपसे कुछ बात करनी है।
विनीता और रितेश के बारे में मत करो रुचि, वो बात मत करो, क्योंकि उनको देखकर मैं भी लाइलाज हो जाती हूँ।
लेकिन मम्मी जी, आपको और पापा जी को ही कुछ करना होगा। समाज में बातें होने लगी हैं, ऐसी बातें जो जो आग की तरह फैलती, आप तो जानती है ना।
रुचि, कुछ साल पहले हमने सोचा था, यानी मैंने और तुम्हारे पापा जी ने सोचा था कि सबको जलन हो, ऐसा प्यारा परिवार है हमारा। एक बार सब अपने अपने ठिकाने लग जाएंगे तो सुख के बादल बरसेंगे। लेकिन यहां तो प्याज के छिलकों की तरह एक के बाद एक सवाल निकलते ही जाते हैं। थक गए हैं हम दोनों।
माँ जी, अगर आप ऐसा सोचेंगी तो सवालों के जवाब कौन ढूंढेगा? प्याज के छिलके अलग हो जाए तो वहां बचता ही क्या है? कुछ भी नहीं। परिवार है इसलिए तो सवाल है ना।
क्या जवाब ढूंढूं मैं? प्रशांत का मसला बिजनेस को लेकर था, मैं उसे कुछ कह भी पाई, लेकिन लेकिन ये मसला पति पत्नी के बीच का है, हम क्या कह सकते हैं उसे?
माँ जी, रितेश का अगर किसी दूसरी औरत के साथ रिश्ता है तो क्या ये सिर्फ विनीता की प्रॉब्लम है? समाज जो कुछ भी कहेगा हमें हमें उसके बारे में भी तो सोचना है ना। विनीता हमारी है तो तो हमें भी तो उसके बारे में सोचना है ना माँ जी।
तुम्हारे पापा जी ने एक बार बात की थी उससे।
लेकिन मम्मी जी, आपके बात करने का असर ज्यादा होगा। गलत काम करने के बाद मर्दों को बाप से डर लगता है, लेकिन माँ के सामने आते ही वो वो शर्म से पानी पानी हो जाते हैं। मम्मी जी, जो काम डर नहीं कर सकता ना, वो शर्म कर जाती है।
बिनी, घर नहीं जाना?
हम्म
रितेश के आने का वक्त हो रहा है।
माँ, आजकल रितेश देर से घर लौटता है।
और अगर आज ही वो घर जल्दी लौटा तो? और अगर उसने तुम्हें नहीं देखा तो कल से दोबारा देर से आना शुरू कर देगा। बेटे, अगर किसी के लौटने का इंतजार कर रहे हो तो तुम्हें हर रोज करना पड़ता है।
मैं आपके साथ बहस नहीं करना चाहती और ये भी नहीं कह रही हूँ कि जो आप कह रही है गलत कह रही है, लेकिन माँ प्लीज, मुझे एक इंपॉर्टेंट काम कंप्लीट करना है।
क्या कर रही हो तुम?
सरोगेट मदर ढूंढने के लिए पेपर में ऐड तैयार कर रही हूँ।
पता नहीं क्या बेवकूफी नमिता ने तुम्हारे दिमाग में भर रखी है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। क्यों जानबूझकर अपनी शादी तबाह करना चाहती हो तुम?
माँ, इससे शादी तबाह नहीं होगी। मैंने आपको पहले भी तो समझाया था, सरोगेटिंग के प्रोसेस में आदमी को सरोगेट मदर का नाम जानना जरूरी नहीं है, मिलने की तो दूर की बात रही। और सचमुच पेशेंट को सरोगेट मदर का नाम नहीं बताया जाता, दोनों की आइडेंटिटी एक दूसरे से छुपी रहती है।
लेकिन लेकिन विनीता, इन सब की कोई वजह तो होनी चाहिए ना। किसी और का बच्चा गोद लेने में क्या हर्ज है?
वो बच्चा हमारा नहीं होगा माँ, मेरा मतलब मेरा या Ritish का नहीं होगा।
लेकिन ये बच्चा तुम्हारा होगा। जो तुम्हारे पेट में नहीं पला, जिसने तुम्हारा दूध तक नहीं पिया, वो तुम्हारा कैसे हो सकता है?
आप ही ने मुझे बताया था ना कि पुराने जमाने में राजाओं के बच्चों को दूध पिलाने के लिए धाइयां रखी जाती थी। और वैसे भी किसी का दूध पीने से अगर बच्चा उसके जैसा हो तो हम सब कब की गाय भैंसे हो जाती। और माँ, गाय के दूध में और माँ के दूध में बुनियादी फर्क तो है नहीं।
एकदम पागलों जैसी बात कर रही हो तुम विनीता। किसी का बच्चा किसी दूसरी औरत की कोख में कैसे रखा जा सकता है? मैंने तो नहीं सुना कभी।
ये विज्ञान की नई शोध है।
सब बेकार की बातें, जो शास्त्रों में नहीं होता वो कहीं नहीं होता।
सरोगेट मदर का किस्सा हमारे शास्त्रों में भी है माँ। याद है बचपन में तुम मुझे कृष्ण जन्म की कहानियां सुनाया करती थी?
कृष्ण ने देवकी की कोख से जन्म लिया था विनीता।
माँ, तुम मुझे ये कहानी फिर से सुनाओ। कृष्ण के जन्म से पहले कंस ने देवकी जी के कितने संतानों का वध किया था?
कृष्ण देवकी की आठवीं संतान थे। उससे पहले कंस ने देवकी की सात संतानों का वध कर दिया था।
सात या छह?
छह। कहते हैं देवकी की सातवीं संतान शेषनाग थी। शेषनाग को बचाने के लिए देवताओं ने देवकी के गर्भ को उसकी कोख से निकालकर
कहानी पूरी करो माँ।
देवताओं ने देवकी के गर्भ को उसकी कोख से निकालकर रोहिणी की कोख में रख दिया था और और कंस से कहा गया था कि गर्भ गिर गया है।
ये सरोगेट मदर का ही तो किस्सा है माँ।
Good morning mummy.
Good morning बेटा। आजकल बहुत काम करते हो तुम।
हाँ माँ, वो नया बिजनेस जो सेट करना है।
जल्दी सेट हो जाएगा, मुझे यकीन है। तुम्हारे पापा ने जितने बिजनेस किए, जितने पैसे कमाए, उससे दुगना तुम करोगे, क्योंकि तुम मेहनत बहुत करते हो ना।
माँ, जो कुछ भी सीखा है उन्हीं को देखकर सीखा है।
नहीं बेटा, दरअसल तुम्हारे पापा को तुम्हारे पास सीखना चाहिए मेहनत करना। उन्होंने कभी रात को साढ़े तीन बजे तक जागकर काम नहीं किया।
तुम जाग रही थी कल रात को?
हम्म, कल परसों नरसों कई दिनों से मैं देख रही हूँ तुम्हारी मेहनत। वैसे इतनी रात गए कौन होता है तुम्हारे साथ? पारेख भाई? देखो रितेश, पारेख भाई की उम्र तुम्हारी जितनी नहीं है। इस तरह उनका तेल निकालोगे तो बेचारे बीमार पड़ जाएंगे।
अरे नहीं नहीं माँ, पारेख अंकल नहीं।
Shreya दलाल नाम की लड़की के साथ वही एडवर्टाइजिंग संभालती है ना तुम्हारे लिए।
अब, हाँ लेकिन तुम्हें किसने बताया?
सारी दुनिया जानती है रितेश, सिर्फ न्यूज़पेपर में आना बाकी है। रितेश भीमानी का स्कैंडल, एडवर्टाइजिंग एजेंसी की क्लर्क के साथ रात रात भर घूमता है। उसकी बीवी अभी अभी ऑपरेशन करवा कर आई है, उसका भी उसे ख्याल नहीं है।
तुमसे विनीता ने कुछ कहा?
किसने कहा उससे क्या फर्क पड़ता है? तुम भीमानी परिवार के नाम पर कालिक पोत रहे हो और कल सब लोग कहेंगे ये।
देखो माँ, मैं और Shreya सिर्फ बिजनेस की बातें करते हैं और कुछ नहीं।
वो बातें दिन में भी तो हो सकती है। तुम्हारे पापा और Mitali कई कंपनियां चलाते हैं, लेकिन एडवर्टाइजिंग वालों के साथ इतने घंटे बिताते हुए मैंने उन्हें कभी नहीं देखा। तुम्हें शर्म आनी चाहिए रितेश, तुम्हारी बीवी यहां तड़पती है और तुम मजे उड़ाते हो किसी और लड़की के साथ। वो रात भर तुम्हारे लिए जागती है, घर के नौकर सो जाते हैं तो तुम्हारे लिए खाना परोस कर लाती है और तुम खाकर आते हो। एक फोन करना भी जरूरी नहीं लगता तुम्हें।
माँ, माँ तुम जानते नहीं विनीता।
मैं सब जानती हूँ रितेश, सब जानती हूँ। विनीता डिप्रेशन में रहती है, मिसकैरेज की वजह से। वो तुम्हारे साथ ठीक से बात नहीं कर पाती, यही ना? और तुम क्या करते हो? उसे डिप्रेशन से बाहर निकालने के बजाय बहाने बनाकर भाग जाते हो मजे उड़ाने। लेकिन एक बात याद रखना रितेश, वो तुम पर भरोसा करके इस घर में आई है, अपना घर छोड़कर। अगर उसके सुख की चिंता नहीं करोगे तो तुम भी दुख पाओगे, समझे?
तुमने मम्मी से मेरे बारे में क्या बात की?
कुछ नहीं। क्यों?
तुमने मम्मी से यह कहा कि मेरा और Shreya का कोई चक्कर है?
मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, किसी और ने कहा होगा।
झूठ मत बोलो विनीता। आज सुबह ही मम्मी ने मुझसे Shreya के बारे में बात की
झूठ बोलने की मेरे पास कोई वजह नहीं है।
है। वजह है तुम्हारे पास। तुम किसी भी तरह मुझसे अपनी बात मनवाना चाहती हो, जबकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि मेरा और Shreya का कोई रिश्ता नहीं है।
चिल्लाओ मत, मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। और रितेश, ताल्लुकात छिपे नहीं रह सकते।
विनीता तुम देखो विनीता, Shreya मेरे नए बिजनेस की सिर्फ पब्लिसिटी संभाल रही है। That's it.
ठीक है,
ठीक है, बस, और कुछ नहीं। इतना नहीं कह सकती कि तुम्हें मुझ पर भरोसा है, इतना नहीं कह सकती कि तुम घर वालों की गलतफहमी दूर करने की कोशिश करोगी।
क्या फायदा अगर हमारा बच्चा नहीं हुआ तो लोग तो यही मानेंगे ना कि तुम्हारा मेरा कोई संबंध नहीं है, क्योंकि तुम्हारा उस Shreya दलाल के साथ संबंध है। तुम्ही ने कहा था रितेश कि लोगों को जो मानना होता है वही मानते हैं,
विनीता, मैं तुमसे प्यार करता हूं, इस बात का फायदा उठा रही हो तुम।
नाजायज नहीं। और तुम्हें पता है कि मेरे इस फैसले से तुम्हें भी खुशी होगी।
खुशी होगी या नहीं इस बात का पता तो बाद में चलेगा, लेकिन हां, आज मैं तुम्हारे सामने हार गया हूं। ये देखो, मैं ये इश्तिहार छपवाने के लिए दे रहा हूं और इसमें मैंने ये भी लिख दिया है कि मैं सरोगेट मदर को पंद्रह लाख रुपए दूंगा।
Thanks so much.